दोस्तो आज के जो सेसान है काफिया महत्तपुर्ण है भारत का भूगोल से क्वेशन करेंगे 20, 20 MCQ करेंगे जो आपके अगामी एक्जाम, होस्टल वार्डन, एडियो, प्रियोकसाला परिचालक, चपरासी, स्वीपर, सीजी पेसी, प्री के लिए काफिया महत्तपुर्ण है तो टोटल हम 20 प्रस्ण करेंगे जो आपके अगामी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना ये वीडियो जो काफियो इंपोर्टेंट है, बहुत ही मेहनत करके हम इस वीडियो को लेकर आए हैं जो आपके अगामी एक्जाम में पुछे गए हैं बार बार, ठीक है तो देखियेगा कौन सा राज्य है जो उत्तर पूर्व राज्य के साथ बहनों का भाग नहीं है तो भारत का भूगोल से टॉपिक लेकर आए हैं जो आपकी एक्जाम में कई बार रिपीट हो रहा है तो वही कोश्चन लेकर आए हैं आपके सभी परिक्षाओं के लिए महत्तपूर्ण है तो इसका अंसर आपका होगा भी पस्चिम बंगाल जो उसका भाग नहीं है जब की साथ बहने आप यहाँ पर देख पाया रहे हैं हमें आपको डाइग्राम के माद्यम से समझाओंगा है ना तो मेघालाय और रांचल प्रजेस अतिपूरा जो है आपका साथ बहनों का भाग है लेकिन पूछाएगा है भाग नहीं है तब अच्छे से याद कर लीजिएगा इसका अंसर भी होगा पस्चिम बंगाल जो की उत्तरपूर राज्य के साथ बहनों का भाग नहीं है ठीक है है ना देखे यहाँ पर होस्टल वारन एडियो सीजी पीएसी ट्री एक्जाम जैसे परिक्षाओं के लिए उचित लेकर आये हैं जो आपके हरेक एक्जाम में भारत के बोगोल से टॉपिक उठा कर पूछता है है ना तो दो से तीन कोस्टन यहां से बनते हैं है ना तो रिवाइस करके जाएएगा 22 कोस्टन है लेकिन हम 20 प्रस्ण लेकर आया है यह जो कोस्टन है काभी महतब होना है निम्न लिखित में से हुआ छेत्र कौन सा है जो जिसकी सीमा अरुरांचल प्रदेश से नहीं लगती तो यहां पर देखेगा ऐसा कौन सा छेत्र पूछा गया है जिसकी सीमा अरुरांचल प्रदेश से नहीं लगती है यहाँ पर आप डाइग्राम के माद्यम से समझीगा कि यहाँ पर यह आपका असम, भुटान, नागलेंड है जो यहाँ पर प्रदेश से नहीं लगती पुछा गया है तो यहाँ पर आजाएगा उत्तर प्रदेश है न लेकिन मणी पूर्ड जो है आपका यह अनुरांचत प्रदेश से नहीं लगता ठीक है चलिए नेस्ट टॉपिक अप यहाँ पर देखेंगे जो आपको डाइग्राम के माद्यम से पूरा आपको समझाय जाएगा ठीक है यहाँ पर देखिए कि पूछा गया है भारत के मुख्य भूमी अप छांस के बीच फैला हुआ है है ना तो आप सर A, B, C, D कौन सा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा अगर आपको मालूम है अगर आप व्यापम प्यस्टिक तयारी कर रहा है ठीक है इसका PDF इसका PDF आपको हमारे WhatsApp गरूप पर मिल जाएगा यह फिर आप हमें मेसेज कर सकते हैं ठीक है सर इसका PDF चाहिए करके हम आपको PDF देदेंगे बलकि WhatsApp गरूप में जोईन कर लिजेगा वहाँ पर आपको मिल जाएगा है ना पूछा जाता है तो यहाँ पर देखना जो 68 है ना यानि की 60.7 अर यहाँ पर दिया गहें 9 यहाँ पर 37.6 जो उत्री है यह आपका मध्य हो जाएगा ठीक है यह आपका उत्री साउत हो जाएगा ठीक है तो इसका आख छाँशी पूछा गया है तो आठ चार यानि कि जो आप यहाँ पर दिया गए 8.4 से 6 तक तो यह आपका अंसर हो जाएगा आपका 37.6 वाला दीख रहा है यह वाला यह पाट वाला यह यहाँ नीचे पाट वाला ठीक है अगर देशांतरी पूछा जाए देशांतर तो आप बताएंगे देशांतर के लिए 68.7 और 97 ठीक है यह वाला पाट अगर इधर से पूछा जाएगा देशांतरी तब बताएंगे 68.7 से आपका हो जाएगा 97.5 कुछ इधर है है ना यह आपका देशांतरी के लिए हो जाएगा चले नेस्टर टॉपिक है आपका पूर्वर्टटी मैदान का एक अन्यन्याम क्या है तो जो पूर्वर्टट है आपका मैदान उसका अन्यन्याम क्या है यहां से जो दिया गया है पूर्वर्टट मैदान है ना इनका अन्यन्याम क्या है तो इसका अन्यन्याम होगा आपका दूसरा का सी कोरो मंडल, आप्षन सी, है न, वीडियो आपको पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक जरूर करना, अगर आप 36 गड़ की क्लासस करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल पर डेली कराया जा रहा है, है न, तो इस वीडियो में कम से कम 50 से अधीक लाइक आना चीए, 50 स सभी सभी वीडियो देखने हैं, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, ठीक है, भारत के इस्थला कृतिक मांची त्रनीब्ने में से कौन से संगठन बनाता है, तो भारत का जो इस्थला कृति है, आपका 28 कोश्चन करेंगे, इसका है भारती सर्वेक्षन है न, टाइम हो जाएगा होर्थ का B, 82.5 आंसर होगा, हैं, जी बिल्कूल, 36 की क्लासस बिल्कूल चल रही हमारे चैनल पर, जाना चाहते तब जल प्रपास से कोश्चन भी आज लेकर आएंगे, भारती मानक समय रेखा जो है, किस पर अपनाया जाता है, तो आपका जाएगा 82.5 रेखा, य यहाँ पर जो रेखा है, यह वाला पार्ट, ठीक है, चलिए, भारत के दक्षिन छोड, भारत के दक्षिन छोड का नाम क्या है, तो उसको पिगमेनियन के नाम से भी जाना जाता है, है ना, दक्षिन छोड पुछा गया नीचे की तरफ, है ना, तो भारत की जो दक्षिन छ और यह आपका पूर्वी हो जाएगा यह आपका हो जाएगा पस्चिमी तो निको बार द्रिप सब मुझे इस्ति थे ना इंद्रा पॉइंट वही आपका अंसर होगा ठीक है चली देखें भारती उप महादीबी मुल्ता एकंग है यह आप एक्जाम में कई बार पुछाएग का अपसन डी देखेंगे सात्व को सन कहता है कि निक नली खित में से किस देश के साथ ऐसा कौन सा देश है जो भारत के साथ अंतराश्टी सीमा नहीं लगाती है कई बार एक्जाम में पूछाएगे हैं आपसन ए पाकिस्तान आपसन बी बंगला देश आपसन सी भुटान आ तो पाल का स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं पाल का स्ट्रेट याने पाक जल संदी ठीक है तो इसका आथ हो जाएगा अंसर ए भारत और स्रीलंका ठीक है नेस्ट टोपिक आपको हो जाएगा यहां पर देखेगा कि निम्ण में से कौन सा भारत सबसे बड़ा नदी दूइ है तो आप अब आएंगे माजली कौन सा है माजली नववा का माजली दीव ठीक है अच्छे से रट्टा माल लिजेगा फिर वीडियो को दो से तीन बार जरूर देखिएगा ठीक है चलिए भारत अपनी अंतराश्टी सीमा सबसे कम कीज देश से साज़ा करता है सबसे कम है तो यहां पर देखे जसी इधर पाकिस्तान है तो यहां पर यह अफगानिस्तान हो जाएगा तो पूछा क्या गया है भारत के अपनी अंतराश्टी सीमा सबसे अधीक सबसे अधीक कि इस देमा करता है तो आप लोग comment box में comment करके बताइए आप सभी के लिए प्रस्न है है ना चली नेशे topic आपका है निम्ना में से कौन सा पोतासरा है पोतासरा है प्राकृतिक पोतासरा नहीं है तो answer क्या होगा A. चन्नाई, B. मुंबई, C. कोची, D. पारदीब अगर आपको मालूम है तो comment करके बताइएगा तो पोतासराइ प्राकृतिक जो है आपका होगा A. चन्नाई में ठीक है, next topic है आपका कि किस देश के साथ भारत के सबसे लंबी अंतराष्टी सीमा है अब भारत के सबसे लंबी अंतराष्टी सीमा ये कई बार आपकी एक्जाम में पूछा गया इसलिए मैं कह रहे हूँ अगर डेली क्लास करना है तो चैनल को लाइक जरूर कीजिए गए सभी अगर जितने भी वीडियो को देख रहे है सभी के सभी वीडियो को लाइक जरूर करे है तो बार आपके अंशर हो जही बंगलादेश नेश्ट है राज्यो के की समौ के साथ नागालेंड की साजह समाय है तो नागालेंड की जो साजह है न तेरा का वो आजाएगा भी अरुणांचल प्रदेश, असम और मरीपूर इसके बाद राज्य समूह जिनके मरीपूर की सिमाय लगी हुई है तो चवदा का हो जाएगा आपका C, नागालेंड, असम और मीजोराम ठीक है, नेश्ट देखेंगे यहाँ पर क्या है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साजह नहीं करता आप बोलागे हैं नेपाल के साथ है ना अपसने उत्तर परदेश, अपसन B, पस्चिम मंगल, अपसन C, बिहार, अपसन D, असम तो आप लोग फटा-फट कमेंट करके बताएगे कि कौन सा अपसन होगा है ना तब हम आपको आंसर पता रहे हैं तो पंद्रक आंसर D होगा, असम कौन सा अजाएगा, D, असम नेश्ट है, भारत ने किस देश के साथ अपनी सीमा मानचित्रों की अदला बदला की थी तो किस के साथ अदली बदली याद रखना हमेशा कभी भी पूछा जाए ना मानचित्र अपने भूगोल से भारत के अदली बदली कहीं भी सुनो, है ना अदली बदली कहीं भी सुनो, फटाक से अब बंगला देस मार देना फटाक से बंगला देस बंगलादेश अपनी सीमा किस भारती राज्य से साज़ा नहीं करता? कौन सा भारत राज्य साज़ा नहीं करता? असाम, त्रिपूरा, जारखन, मेघालाई तो इसका अंसर कौन सा हो जाएगा? सत्रक अंसर सी जारखन बंगलादेश के साथ अपनी सीमा साज़ा नहीं करता? बंगलादेश के साथ पुछा गया है, त्रिपूरा, मनीपूर, असाम, मेघालाई तो इसका अंसर हो जाएगा आपका B, मनीपूर, इसका अंसर B होगा है ना? चलिए भारत और भुटान की बीच सीमा भारती राज्यों से लगती है, कौन से राज्यों से? चार, दो, तीन और पाँच भारत और भुटान की बीच की जो सीमा है आपका, भारती राज्यों से चार देशों से लगती है वो कौन कौन से हैं आप लोग कमेंड करके बताईएगा ठीक है अगर सभी का अंसर में आपको दूँगा फिर आप लोग तो मज़ा ही मज़ा हो जाएगा फिर चलिए लास्ट कोस्चन है निम्ने से कौन से मिलांस सही नहीं है आप लोग कमेंड करके बताईएगा दारजलिंग पस्चिम मंगाल माउंट आपू राजस्थान कोड़ाई कानाल तमिल नाडू सिम्ला उत्तर परदेश क्या होगा इसका अंसर आप लोग कमेंड करके बताईगा इसका आंसर होगा बिल्कुल सही जवाब D सिमला उत्तरबर्द जो की सही नहीं है क्योंकि दारजरी पस्चिम मंगाल में मांट आप उराजस्थान कोड़ाई कनाल तमिन नाडो में ठीक है इतना है ना तब वीडियो आपको कैसा लगा आपको कमेंट करके बताईएगा वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को सस्क्राइब कर लेना लाइक कर लेना और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों को अगर डेली क्लास करना चाहते हैं तो आपको डेली क्लास मिलेगा बिलकुर सभी के सभी इंपोटेंट है है ना तो आज के लिए फिरित नहीं जैए